महाराष्ट्र की entrance exam M H T C E T क्या इसे हमें देना चाहिए या फिर M H T C E T के कौन से बेनिफिट्स यहाँ पर रहने वाले हैं? सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं, उनको M H T C E T के बेनिफिट्स नहीं पता होता है, क्योंकि M H T C E T कितनी इंपॉर्टेंट है इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि देखिए, जो अदर स्टेट के स्टूडेंट्स होते हैं वो भी यहाँ पर M H T C E T देते हैं और महाराष्ट्र के कॉलेजेस को एडमिशन ले लेते हैं। तो M H T C E T कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हम इस वीडियो में देखने वाले हैं, और क्या आपको M H T C E T देनी चाहिए या फिर नहीं देनी चाहिए, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। सबसे पहले तो देखिए, M H T C E T जो होती है वो M H T C E T का पूरा सिलेबस यहाँ पर महाराष्ट्र बोर्ड का होता है, जिसने यहाँ पर महाराष्ट्र बोर्ड का पूरा सिलेबस अच्छी तरीके से जिस भी स्टूडेंट्स ने कवर कर लिया होगा। मैंने आपको पहले भी वीडियो में कहा था, जिस स्टूडेंट्स ने यहाँ पर Maharashtra board state book boards का अच्छे से स्टडी किया होगा उसे M H T C E T थोड़ा भी हार्ड नहीं जाएगा। और जो जे ई एंड नीट का जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है उसका सिलेबस यहाँ पर एन सी ई आर टी के बेस पर होता है, लेकिन जो M M H T C E T मतलब कि महाराष्ट्र बोर्ड और एन सी ई आर टी का सिलेबस जो होता है 90% सेम सिलेबस होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपको अगर नीट देनी है और M H T C E T भी आपको देनी है तो इसका क्या होता है कि एक ही आ, इसका पर्पज़ होता है कि हमें यहाँ पर एडमिशन लेना है मेडिकल फील्ड में या फिर इंजीनियरिंग फील्ड में। मतलब आप अगर जेई नीट या फिर M H T C E T दे रहे हो, आपका पर्पज़ एक ही है कि आपको मेडिकल या फिर इंजीनियरिंग की फील्ड में जाना है। तो M H T C E T यहाँ पर क्यों इंपॉर्टेंट है, देखिए जो नीट का एंड जेई का लेवल होता है, डिफ़िकल्टी लेवल उसमें जो है हार्ड होता है, और जो M H T C E T होती है जो कि महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड बुक्स के बेसिस पर होती है, सबसे ज़्यादा हंड्रेड परसेंट डिपेंड होती है महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड के बुक्स पर। तो यहाँ पर जेई नीट का लेवल हार्ड होता है, लेकिन उससे कम होता है M H T C E T का लेवल। मतलब कि M H T C E T का लेवल ईजी रहता है नीट एंड जेई से। अगर आप कह रहे होगे हम यहाँ पर नीट एंड जेई दे रहे हैं तो हम यहाँ पर M H T C E T भी दे सकते हैं क्या? सबसे पहले आपको कन्फ्यूजन दूर करता हूँ कि अगर आप नीट एंड जेई भी दे रहे हो तो आप M H T C E T दे सकते हैं। देखिए, अगर आप जो है यहाँ पर M H T NEET and JEE के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, अगर आपने अगर हमने मान लिया है कि अगर एक बंदे ने जेई एंड नीट का पेपर दे दिया और उसने पूरी तरीके से प्रिपरेशन कर ली है जेई एंड नीट के लिए, तो इजी तरीके से वो M H T C E T exam दे सकता है, क्योंकि जेई एंड नीट की जो लेवल होता है उससे इजी रहता है M H T C E T का। मतलब क्या, अगर आप जेई नीट दे रहे हो तो मैं कहूँगा आपको आप M H T C E T hundred percent दीजिए। क्योंकि यहाँ पर देखिए, अगर आप फॉर एग्जांपल जेई दे रहे हो, जेई के थ्रू अगर आपको महाराष्ट्र में से कोई भी इंजीनियरिंग कॉलेज यहाँ पर लगता है तो उससे क्या होता है, जेई हार्ड होता है। और अगर आप M S T C E T में जेई से ज़्यादा अच्छा स्कोर कर लेते हो तो जेई में आपको जो भी कॉलेज लगेगा जेई के मार्क्स पर, तो M S T C E T के मार्क्स पर उससे ज़्यादा आपको अच्छा कॉलेज यहाँ पर लग सकता है। जैसे कि महाराष्ट्र में यहाँ पर फेमस कॉलेजेस है C O P, V J T I, Nagpur के engineering colleges and K J Somaiya, ये जो भी कॉलेजेस है आपको सी ई टी के बेस पर मिल सकते हैं। आपको यहाँ पर कॉलेज क्यों चाहिए, सबसे ज़्यादा मेन चीज़ यही है कि आपको यहाँ पर बेस्ट पैकेजेस चाहिए। मतलब आपका इन फ्यूचर आपका क्या प्लानिंग है कि हमें एक अच्छा कॉलेज चाहिए। कॉलेज क्यों चाहिए? क्योंकि हमें यहाँ पर अच्छा पैकेज मिलने चाहिए, लाखों में यहाँ पर हमें पैकेजेस मिलने चाहिए और लाखों में पैकेजेस चाहिए तो इसके लिए हमें एक ही टारगेट रखना चाहिए कि हमें यहाँ पर बेस्ट कॉलेज मिल सके। तो यहाँ पर मैटर नहीं करता आप जेई दे रहे हो या फिर सीईटी दे रहे हो। अगर आपको जेई के थ्रू भी यहाँ पर जो फेमस कॉलेजेस है सी ओ पी, V J T I, Nagpur के के जे सोमैया, ये कॉलेजेस आपको लगते हैं तो ठीक है। लेकिन अगर आप जेई या नीट पे से अच्छे यहाँ पर स्कोर करते हो M S T C E T में और M S T C E T के थ्रू यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट जाते हैं सी O P, V J T I और अच्छे से अच्छे कॉलेज में महाराष्ट्र के, ठीक है। तो आपको M S T C E T इसीलिए इंपॉर्टेंट रहती है कि उसका डिफिकल्टी लेवल भी कम रहता है और इससे हमें अच्छे कॉलेजेस भी यहाँ पर मिल जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा टारगेट एक ही है, हमें अच्छा कॉलेजेस मिलना चाहिए। कॉलेज क्यों मिलना चाहिए? M S T C E T के बेसिस पर हमें यहाँ पर कॉलेज मिलकर अच्छा पैकेज यहाँ पर इन फ्यूचर मिल सके। तो यहाँ पर आप जेई नीट दे रहे हो तो आप M S T C E T ज़रूर ज़रूर दीजिए। यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट है M S T C E T. आप सिर्फ और सिर्फ मतलब कि M S T C E T देकर इंजीनियरिंग नहीं कर सकते, साथ ही में आप फार्मेसी के सेक्टर में जा सकते हैं या फिर एग्रीकल्चर फील्ड में भी आप जा सकते हैं, एग्रीकल्चर को एडमिशन आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर अब बात आती है कि आप क्यों डर रहे हो, यहाँ पर M S T C E T हमें नहीं देनी है या फिर इस साल मैं ड्रॉप कर रहा हूँ, M S T C E T नहीं दूंगा। तो यहाँ पर आपको ऐसा कुछ भी नहीं करा। अगर आप ड्रॉप कर रहे हो ना तो भी आप M S T C E T दीजिए, क्योंकि ड्रॉप कर रहे हो तो आपको एक एक्सपीरियंस आ जाएगा कि इस साल भी अगर आप सी ई टी दोगे तो ठीक है, आपको तो इस साल एडमिशन नहीं लेना है, ड्रॉप करना है, लेकिन फिर भी आप सी ई टी दीजिए, आपको एक एक्सपीरियंस आ जाएगा कि ऑनलाइन एग्जाम कैसी होती है। एंड आपको मैं बता दूं, आपकी जो भी यहाँ पर प्रिपरेशन है आपको बहुत ही स्ट्रॉन्ग करनी पड़ेगी। देखिए, अगर आप पीसीएम हो या फिर पीसीबी हो, आपको जो है यहाँ पर जिस भी फील्ड में एडमिशन लेनी है तो आपको क्या होगा कि आ, कोई कहेगा कि मुझे पीसीबी में इंटरेस्ट है या फिर कोई कहेगा कि मुझे पीसीएम में इंटरेस्ट है, मतलब कि इंजीनियरिंग में मुझे इंटरेस्ट है या फिर मेडिकल लाइन में मुझे इंटरेस्ट है या फिर फार्मेसी या फिर एग्रीकल्चर में मुझे इंटरेस्ट है। मैं आपको बता दूं, अगर आप पीसीएमबी दोनों ग्रुप के एग्ज़ाम दे सकते हो, पीसीएम एंड पीसीबी, तो आप ज़रूर दीजिए। क्योंकि अगर आप देखिए पीसीएम में अच्छे मार्क्स आएंगे तो आप इंजीनियरिंग के लिए जाइए, पीसीबी में अच्छे मार्क्स आएंगे तो मेडिकल फील्ड में, एग्रीकल्चर में आप जाइए। क्योंकि मैं आपको बता दूं, अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेज लगता है तो आपको यहाँ पर ऐसा नहीं है कि मुझे तो आपको अगर गवर्नमेंट कॉलेज एग्रीकल्चर एग्रीकल्चर का मिल रहा है, लेकिन आपको कहोगे कि नहीं मुझे तो इंजीनियरिंग में इंटरेस्ट है, ऐसा कुछ भी नहीं करना, ठीक है। तो आपको जो है जिस भी फील्ड में अच्छा गवर्नमेंट कॉलेज आपको मिल रहा है, अच्छा कॉलेज आपको मिल रहा है, तो आपको उस चीज़ में, उस फील्ड में इंटरेस्ट बनाना पड़ेगा। मतलब क्या, अगर आप पीसीएमबी दोनों ग्रुप के एग्ज़ाम दे सकते हो तो दोनों ग्रुप के आप एग्ज़ाम दीजिए, ठीक है। अब यहाँ पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ आती है कि आपको यहाँ पर अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करनी है। देखिए MHTCET एक ऐसी एंट्रेंस एग्ज़ाम है जिस पर जो क्वेश्चंस आते हैं एमसीक्यू बेस्ड होते हैं एंड ज़्यादा से ज़्यादा मतलब कि हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन यहाँ पर आपके महाराष्ट्र के स्टेट बोर्ड के बुक्स के बुक्स में से आएंगे, गारंटीड वही में से क्वेश्चंस आएंगे। एंड यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, आप कोई भी यहाँ पर जो एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए गाइड्स होते हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपको ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर आपकी प्रिपरेशन के लिए बुक्स यूज़ करने हैं। और मैं आपको बता दूँ, आप में एक जुनून होना चाहिए, जज्बा होना चाहिए कि आप जो है एंट्रेंस एग्ज़ाम देने जा रहे हो तो पूरी तरीके से प्लानिंग कर लीजिए चालीस से पचास दिन की या फिर एक मंथ की, और पूरा प्रिपरेशन कर लीजिए। यहाँ पर आपको यूट्यूब पर बहुत सारे फ्री कोर्सेज मिल जाएंगे, फ्री में टीचिंग करने वाले जो टीचर्स है वो मिल जाएंगे। साथ ही मैं भी आपको नोट्स प्रोवाइड कर रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप की लिंक है, वहाँ ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। तो आपको यहाँ पर पूरी तरीके से आपकी प्रिपरेशन प्लानिंग बनानी है और आपको पूरी तरीके से हार्ड स्टडी यहाँ पर करना है। दो आपको क्या करना है, यहाँ पर आप बहाने बिल्कुल भी मत बनाइए, क्योंकि बहाने अगर आप बनाओगे तो आपकी प्रिपरेशन ना ही आप कर, करोगे, ना ही आपको अच्छा कॉलेज मिलेगा, ना ही आपको बेस्ट पैकेजेस मिलेगा, मतलब कि इन फ्यूचर आपका सब कुछ यहाँ पर बर्बाद हो जाएगा, मतलब कि यहाँ पर बेनिफिट ही नहीं रहेगा आपको साइंस लेकर, ठीक है। तो आपको पूरी तरीके से हार्ड स्टडी करना है, प्रिपरेशन अपनी करनी है। और एक तो है कि MHTCET कभी भी कैंसिल नहीं हो सकती, क्योंकि अगर आपको लगता है कि कोविड आएगा MHTCET cancel होगी, ऐसा कुछ भी नहीं होता। एंट्रेंस एग्जाम कभी भी कैंसिल नहीं होती, वो पोस्टपोन हो सकती है लेकिन कैंसिल कभी भी नहीं हो सकती। तो आपको अभी एक ही चीज़ करनी है, आपका स्टडी पूरी तरीके से आपको हार्ड करना है। मैंने यहाँ पर दो स्टूडेंट्स को फ्री बुक्स भी यहाँ पर चैनल पर गिव अवे किया था, उनको दिए हैं, वो भी अपनी प्रिपरेशन कर रहे हैं। आप भी पूरी तरीके से हार्ड अपना स्टडी करते रहिए। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, MHTCET important है, अभी लास्ट में भी कह रहा हूँ, पूरी तरीके से प्लानिंग बनाइए, MHTCET का स्टडी कीजिए, जुनून जज्बा लाइए, कहीं से भी लाइए, लेकिन आपका स्टडी आपको करना है। तो MHTCET बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इन फ्यूचर, अगर आपको पूरी तरीके से अपना फ्यूचर बनाना है तो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching the video.